नमस्कार, आप सभी का BHU Study Capital हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग बातचीत करेंगे हमारे साथ हमारे BALLB और LLB के लीगल सेक्शन के जो हमारे मेंटोर हैं आयुष जी, वो हमारे साथ हैं और आज वो आप सभी को BHU LLB और BLLB का सिलेबस क्या है, Strategy क्या है, प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चंस आए हैं और कौन-कौन सी बुक्स आपको रिकमेंड की जाए, यानी सिलेबस का पूरा डिस्कशन होगा इस वीडियो में। क्या Strategy आपको फॉलो करना होगा एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चंस आए हैं और कौन-कौन सी बुक्स ये आपको रिकमेंड करेंगे। क्योंकि ये ऑलरेडी BHU के ही LLB के सीनियर स्टूडेंट हैं तो आपको ये काफी अच्छे ढंग से ये सारी चीजें बताएंगे। तो आज का वीडियो आप सभी BA LLB और LLB वाले बच्चों के लिए है, इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। ये जो जो टिप्स आपको बताएंगे उसको फॉलो करिएगा तो आप सभी एंट्रेंस एग्जाम को जरूर क्रैक करेंगे। ये तो अभी एकमात्र एक सिलेबस का वीडियो है, BHU Study Capital का पूरा कोर्स है BALLB और LLB की तैयारी के लिए। जो लोग हमारे उस कोर्स के साथ जुड़ना चाहेंगे इस सिलेबस के वीडियो को, इस पूरे इंपॉर्टेंट वीडियो को देख लीजिए। उसके बाद आप दिए गए WhatsApp नंबर पर मैसेज करें, अपना नाम, अपने कोर्स का नाम, आपको फर्दर कोर्स की डिटेल भेज दी जाएगी, या फिर हमारे BHU Study Capital app को डाउनलोड करके वहां से भी आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं। तो चलिए मैं माइक हैंडओवर करता हूं हमारे मेंटोर आयुष जी को, और वो आपको पूरा डिटेल में एक एक पॉइंट आपको बताएंगे कि सिलेबस, Strategy, रिकमेंडेड बुक्स और प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चंस आए हैं। तो मैं माइक हैंडओवर करता हूं अपने मेंटोर आयुष जी को।
धन्यवाद विपुल जी। हम आज यहाँ पर बात करने वाले हैं BHU LLB और BA LLB entrance exam की Strategy, सिलेबस और प्रीवियस ईयर के पेपर कैसे आए थे और जो किताबें पढ़नी चाहिए इस तैयारी को क्रैक करने के लिए उसके बारे में। और इस कड़ी में हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि जनरल सिलेबस है क्या BHU LLB का और BA LLB का। मतलब कि अगर आप एक लॉ ग्रेजुएट बनने बनना चाहते हैं तो आपको मतलब सबसे प्राइमरी सिलेबस है क्या। आप कहीं भी जाएंगे तो इसके सिलेबस में चार मेन टॉपिक्स हैं, चार मेन सेक्शंस हैं जिनसे सवाल बनते हैं। और लीगल लॉ के कोई भी एंट्रेंस का एग्जाम हो, BA BHU में हो, BA LLB, LLB, ये चार सेक्शंस आपको इन जनरल दिखते ही हैं। अब चलते हैं हम इन चार सेक्शंस के बारे में बात करते हैं। चार सेक्शंस ये हैं। पहला है कॉमन लीगल अवेयरनेस। ये सेक्शन जो है ये आपकी लीगल जानकारी को देखता है। इसमें आपका संविधान, मैं आगे आपको इसके बारे में खुल के बताऊंगा क्योंकि मैं मैं आपको लीगल के बारे में ही यहाँ पढ़ाऊंगा, इसलिए मैं इस सेक्शन पे ज्यादा फोकस करूंगा। और इस सेक्शन को मैं हम लोग थोड़ा सा खुल के देखेंगे क्योंकि इस, इस मामले में छात्रों के अंदर ये बहुत ही दुविधा रही रहती है कि लीगल अवेयरनेस में हम क्या पढ़ें, क्योंकि लीगल अवेयरनेस बहुत व्यापक इसका स्कोप है। तो हम उसको पूरा बताएंगे कि क्या क्या चीज पढ़ना चाहिए और हम आपको पूरा उसका मटेरियल और कैसे सब कुछ होगा उसके बारे में आपको सूचित करें। अगला जो इसमें है एप्टीट्यूड और मेंटल एबिलिटी का सेक्शन है। ये जनरल रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी के सवाल जो मतलब अलग अलग तरह के सवाल आते हैं अलग अलग परीक्षाओं में, वैसे इसमें भी आते हैं। ये एक सेक्शन है। ये सेक्शन आपका BA LLB में ज्यादा फोकस्ड रहता है देन LLB में। और अगले सेक्शन की हम तरफ चलते हैं तो जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स।
ये किसी भी एंट्रेंस ये सेक्शन तो ऑलमोस्ट हर किसी एंट्रेंस एग्ज़ाम में तो पूछा ही जाता है और इसमें इसका अच्छा खासा वेटेज रहता है। सवाल ये है कि मतलब करंट अफेयर्स और ये जनरल अवेयरनेस में क्या क्या रेशियो रहता है, कितना करंट पूछ लेता है, कितना स्टैटिक जीके पूछ लेता है, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अगली चीज़ है लैंग्वेज का सेक्शन, इंग्लिश और हिंदी। आपको, आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, BA LLB में हिंदी का कोई स्कोप नहीं है, सिर्फ़ इंग्लिश है। पर LLB की जहाँ तक बात है उसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों। जैसे आपको पता होना चाहिए कि बी BHU एक विश्वविद्यालय है, मतलब जो हिंदी में भी आपको LLB की सुविधा देता है, डीयू आपको नहीं देता, BHU देता है, इसलिए इसमें इंग्लिश हिंदी दोनों दोनों सेक्शंस आते हैं। अब हम अपना मेनली लीगल का जो सेक्शन है जो हम कवर करने वाले हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। लीगल के सेक्शन में हम आए तो ये बहुत बड़ा मतलब ये यही समझ लीजिए यही आपकी लॉ एग्ज़ाम की तैयारी की जान है। लीगल जिसका लीगल कॉमन लीगल अवेयरनेस का ये हिस्सा जिसका क्लियर है वो निश्चिंत रहे, उसका लॉ एंट्रेंस कोई नहीं रोक सकता, उसका लॉ एंट्रेंस क्रैक होने से कोई नहीं रोक सकता। और ये सेक्शन बहुत ही दुविधा में डाल देता है छात्रों को कि क्या पढ़ लें। कई लोग शुरुआत करते हैं, जैसे कि आप देखिए इसका जो पहला हिस्सा है, जो सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा जो कि सबको ही पता होगा, वह इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान। क्योंकि आप लॉ की तैयारी करने जा रहे हैं, हमारे लिए लॉ का मतलब ज्यादातर लोगों के लिए जो लॉ एंट्रेंसेस की तैयारी वो यहीं से शुरू होती है, भारतीय संविधान से। भारतीय संविधान के बारे में हम पढ़ेंगे और मैं आपको अभी सिर्फ परिचित करा रहा हूं कि कौन कौन हिस्से हैं जो हमें कवर करने होंगे अगर हमें हमें लीगल अवेयरनेस का अपना, अपना सेक्शन पूरा कवर करना है। तो पहले इंडियन संविधान, इसके बारे में हम जानते हैं, इसमें हमें संविधान कैसे बना और क्या पद हैं और इन सब की शक्तियों के बारे में और ये सब जानते हैं। भारतीय संविधान, भारतीय संविधान में मेनली हमको पढ़ना क्या है इस इस सेक्शन में हमको शुरू से लेकर जब संविधान बना, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का कब बनी और संविधान के अलग अलग से जैसे प्रियम्बल, फंडामेंटल राइट, इन सब के बारे में डिटेल से पढ़ना है। क्योंकि जहाँ तक BLLB और LLB की बात आती है, इसमें सवाल आपको बेसिक फैक्चुअल सवाल नहीं पूछे जाते, अच्छे सवाल पूछे जाते हैं और जो कि बिल्कुल ऊपरी सतह मतलब सतह वाले सवाल नहीं होते, अच्छे सवाल आपसे पूछे जाएँगे और हमको सब चीजें सवाल सब चीजें कवर करनी है। ये नहीं कि शुरुआत तक ही हम कॉन्स्टिट्यूशन में रहेंगे, हम आगे तक जाएँगे, क्योंकि ये पिछले साल के पेपरों में पैटर्न देखा गया है कि पंचायती राज के प्रोविजंस तक पूछे गए हैं। हाँ, अब पंचायती राज और अल्पसंख्यक आयोग के क्या सेक्शंस हैं, आर्टिकल्स, ये बहुत पीछे हैं संविधान में। आप जब संविधान पढ़ेंगे तो इतना आप ध्यान नहीं इंसान देता, पर जहाँ तक BHU LLB और BLLB का सवाल है, सवाल आपको बहुत ही गहराई तक से मिलेंगे। हाँ, तो इसको हम कवर करेंगे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में मेनली हम सब कवर करेंगे, जहाँ तक मतलब अमेंडमेंट है आर्टिकल तीन सौ अड़सठ तक हम हमको सब कवर करना है थोड़े थोड़े हिस्सों में। और हमको जो सेक्शन हम नहीं मतलब कवर तो हमको सबको करना है, कुछ सेक्शंस को हमें बहुत गहराई में पढ़ना है, जैसे फंडामेंटल राइट्स हो गए, प्रेसिडेंट हो गया आपका, और कुछ सेक्शंस हैं ऐसे ही, उनको हमको बहुत गहराई में पढ़ना है, पर हमको जानकारी हर सेक्शन के बारे में रखनी है। क्योंकि जहाँ तक पेपरों में देखा गया है कि कुछ सेक्शंस हैं जैसे पब्लिक सर्विस कमीशन का सेक्शन है, इलेक्शन कमीशन का सेक्शन, इसको बहुत डीप में नहीं पढ़ना, पर आपसे बेसिक सवाल पूछ लेगा कि ये आर्टिकल है, ये किस चीज से रिलेटेड है। हाँ, तो हमको जानकारी सबकी रखनी है और इसको हम बहुत अच्छे से करेंगे। क्लियर।
हाँ, अगली चीज के बारे में आते आते हैं जो लीगल का सेक्शन है हमारा, क्योंकि लीगल का कोई स्पेसिफाइड सिलेबस नहीं है, कुछ भी पूछता है और कितना भी पूछ रहा है। हाँ, लॉ एंट्रेंसेस की बात करें और स्पेशली BLLB और LLB के एंट्रेंसेस की बात करें तो लीगल का सेक्शन बहुत इन्फोर्स्ड होता है जनरली BLLB में। BLLB के जो छात्र हैं बिल्कुल ध्यान दें, लीगल का सेक्शन बहुत अच्छे से पूछा जाता है और बहुत अच्छे लेवल का भी पूछा जाता है BLLB की परीक्षाओं में। हाँ, और LLB में भी, LLB में भी पूछा जाता है। मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा कि पिछले साल पेपर कैसे आए, सवाल कैसे आए, तो उससे आपको एक बहुत अच्छा नजरिया मिलेगा कि लीगल में है क्या। क्योंकि मैं भी छात्र रहा हूं, मैं भी इसमें तैयारी कर रहा था, तो हम लोग के लिए यही कंफ्यूजन रहता था कि लीगल में पढ़ें क्या, क्या क्या पढ़ लें, और ये बहुत नई चीजें हैं। हाँ जी, यही एक चीज है, जब आप लॉ में पढ़ेंगे यही चीज आपको एक इसी को पढ़ाया ही जाएगा, मतलब ले में कौन कानून था, क्या था। इसमें लीगल में हम जनरली जो मेन कानून है उनको कवर करेंगे, जैसे आईपीसी, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ इंडियन पीनल कोड, भारतीय दंड संहिता, इसके बारे में हम पढ़ेंगे क्योंकि इससे सवाल पूछे गए हैं LLB BLLB परीक्षाओं में दोनों में। और सिर्फ हम इसके बारे में ये नहीं पढ़ेंगे कि मतलब कब आया कब गया, ये नहीं, हम इसके मतलब स्पेसिफिक ऑफेंसेस जो हैं क्या है, टर्मिनोलॉजी क्या है आईपीसी की जिससे सवाल बनते हैं। क्योंकि आप देखेंगे पुराने सवालों में कई सवाल आपसे सम, समस्या बेस्ड पूछ लेते हैं कि ए ने बी पे हमला किया, बी ने ये किया तो क्या हुआ, हर परिस्थिति को हम देखेंगे। और Indian penal code, Indian penal code को हम कवर करेंगे, अच्छे से कवर करेंगे। अगली बात में आते हैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट और लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, मतलब संविदा का सिद्धांत और कॉन्ट्रैक्ट लॉ जो है, इस पे बहुत अच्छे सवाल बनते हैं। आप कोई भी प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देखिए, जो सेक्शन मैं आपको बता रहा हूँ लदे पड़े हैं पेपर इन इन सेक्शंस के सवालों से। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, इससे बहुत अच्छे सवाल बनते हैं। ये थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल है, इसको हम बिल्कुल क्लैरिटी में इसको क्लियर करेंगे। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से आपको बहुत सवाल मिल जाएंगे, लॉ ऑफ टॉर्ट से आपको काफी सवाल मिल जाएंगे, इससे भी आपको काफी सवाल मिलेंगे। लॉ ऑफ टॉर्ट्स, ये जनरल लॉज हैं, आप देखिए ये जनरल लॉज हैं और एंट्रेंसेस के फेवरेट हैं। एंट्रेंस का पेपर जो बनाते हैं उनके सब बहुत फेवरेट लॉ है, इनसे सवाल पूछना उनके लिए ये एक आपकी बेसिकली ये इसलिए पूछे जाते हैं क्योंकि ये एक आपकी लीगल अंडरस्टैंडिंग क्या है, लीगल अंडरस्टैंडिंग को ब्रश करने, ब्रश अप करने के लिए ये टॉपिक्स बहुत अच्छा है। फैमिली लॉ, फैमिली लॉ के अंतर्गत हम पूछते हैं हिंदू लॉ और मुस्लिम लॉ का सिस्टम आता है। हाँ, और जहां तक पिछले साल के पैटर्न देखे गए हैं, ज्यादातर शादियों पर सवाल बहुत पूछे जाते हैं। तलाक की ये स्थिति है कि नहीं, आप देखेंगे असर्शन रीजन में भी पिछले सालों में सवाल पूछे गए हैं कि मतलब कि ज्यादातर इस हिंदू लॉ का जो मेन सेक्शन आपके में आएगा वो हिंदू मैरिज एक्ट से रिलेटेड है। हाँ, कि ये एक बेसिस है कि नहीं तलाक का, हाँ यही बेसिक तलाक पे सवाल पूछे जाते हैं कि जनरली आप पिछले देखें तो तलाक इसमें बहुत फेमस है, पर हम इसको अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि इसमें सक्सेशन भी आता है। हिंदू लॉ में बहुत चीजें आती हैं, अडॉप्शन का सिद्धांत, सक्सेशन का सिद्धांत, शादी का तो है ही है, तो हम सबको कवर करेंगे। और मुस्लिम लॉ भी हम कवर करेंगे क्योंकि मुस्लिम लॉ की भी टर्मिनोलॉजीज पूछी जाती हैं BLLB और LLB में, बेसिक टर्मिनोलॉजीज पूछ ली जाती है। मतलब ऊपरी ऊपरी आपको जानना है क्या, क्योंकि आप जब LLB करने लगेंगे तब तो आप इस बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, पर अभी भी आपको इतना बता दिया जाएगा और इतना आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया जाएगा कि आपके लिए आगे का सफर तो बहुत आसान रहेगा कि आपको लगेगा ये टर्म्स तो मैंने सुने हैं। ठीक है, अगली चीज आती है लीगल टर्म्स।
लीगल टर्म्स जैसे बेल क्या होता है, बहुत सारी आपकी कोर्ट में यूज होने वाली टर्मिनोलॉजी है जो आपसे पूछ रहे थे, डिक्री क्या है, बेल क्या है, मतलब हम सुनते तो बहुत हैं पर अगर हमसे पूछे जाए रियलिटी में है क्या, इसका शाब्दिक अर्थ है क्या, तो हम कंफ्यूज हो जाएँगे कि मतलब है क्या। हम इसको इस, इसमें भी कवर करेंगे, लीगल टर्म्स को भी कवर करेंगे। लीगल मैक्सिम्स बहुत फेवरेट टॉपिक है। आप सब लोग जो लॉ के एंट्रेंसेस की तैयारी करने वाले हैं, जो प्रीवियस ईयर के कुछ पेपर देखते हैं उनको लैटिन के कुछ लफ्ज दिखाई देते हैं, जैसे पूछ लेता है व्हाट डज दिस मीन, इसका मतलब क्या है, इससे क्या आशय है, ये वो सेक्शन है। ये एक बहुत ही मतलब लॉ के एंट्रेंस की तैयारी करने वालों को बहुत घबरा घबराहट होती है ये देखिए अरे यार मैक्सिम है, मैक्सिम है, मैक्सिम है। पर मैं ये लीगल मैक्सिम हम इसको बहुत जम के पढ़ेंगे और इससे सवाल पूछे गए हैं। पिछले साल काफी एक अलग से आप अगर इसको देखिए तो सेक्शन ही मान लीजिए लीगल मैक्सिम्स पे इतने सवाल पूछ लिए थे। BLLB के एंट्रेंसेस का आप सबको पता है बहुत फेवरेट सेक्शन है लीगल मैक्सिम्स पर हम इसको बहुत डिटेल में और ट्रिक्स के साथ इसको समझेंगे और याद रखेंगे, मतलब ऐसे पढ़ेंगे कि इसको हमेशा हमेशा याद रखें। अगला सेक्शन लैंडमार्क जजमेंट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। देखिए ये जो है लैंडमार्क जजमेंट का सेक्शन, इस पर हम एक अलग से सीरीज करेंगे जिसमें हम आपको सन 50 से लेकर शंकरी प्रसाद के मामले से लेकर जो बहुत फेमस आप केशवानंद भारती सुनते हैं और जो रिसेंट के पुट्टू स्वामी के केसेस हैं, इन सबको हम पढ़ेंगे, इन सबको, क्योंकि इनसे सवाल बनते हैं कि ये ये आपसे पूछ लेगा कि ये किसमें किसमें सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले ये मामले में किस केस में टिप्पणी दी थी। बहुत सारे केस हैं, जब पुट्टू स्वामी का मामला आया था इस पर सवाल बन चुके हैं कि राइट टू प्राइवेसी पर किसमें किस केस में मतलब जजमेंट आया था, तो लैंडमार्क जजमेंट हम पढ़ेंगे। और अगली चीज क्या है, कंटेम्प्रेरी लीगल डेवलपमेंट। देखिए आपको मैं एक चीज बता दूँ, जब आप लॉ एंट्रेंसेस की तैयारी कर रहे हैं तो पहली बात तो बहुत विजिलेंट रहिए और बहुत ही सतर्क रहिए लीगल मामलों को लेकर। जब आप पेपर पढ़ रहे हैं या आपको इंटरनेट पर खबर देख रहे हैं तो आप उन खबरों पर ज्यादा फोकस करिए जिनमें एक लीगल कैरेक्टर है, जो मतलब कानूनी खबरें हैं, मतलब समझ रहे हैं कौन सा कानून आया सरकार ने, सुप्रीम कोर्ट ने क्या टिप्पणी दी इस कानून पे, कौन सा केस आया। हाँ, कंटेम्प्रेरी लीगल डेवलपमेंट में सब है, सिर्फ यही नहीं, आपको यह भी देखना है कि लीगल अपॉइंटमेंट्स क्या हो रही हैं, लॉ कमीशन बन रहा है, इसमें कौन बना, ये कमेटी बनी तो इसमें किसकी अध्यक्षता में कमेटी बन रही है, ये सारे ये हिस्सा जो है कंटेम्प्रेरी लीगल डेवलपमेंट्स का, ये भी हम कवर करेंगे। कंटेम्प्रेरी लीगल डेवलपमेंट एक ऐसा हिस्सा है कि लड़कों को ये नहीं समझ में आता कि कवर किया कहाँ से जाए, क्योंकि ये बहुत ही ट्रिकी है कि मतलब आपने चार फैक्ट्स याद कर लिए कि हाँ ये है ये है ये, पर सवाल कहीं से भी बनता है। इतनी लीगल संस्थाएँ हैं इस देश में, जैसे नालसार हो गई, नेशनल लॉ इंस्टीट्यूट हो गई, इन सब तक पे सवाल पूछा जाता है। हाँ कि इसमें कौन नया बना, और हजार आप जानते हैं कितने कमीशन हैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस द्वारा हेडेड, इस पर बहुत सवाल बन जाते हैं। जैसे अभी मैंने एक सवाल देखा तो उसमें पूछा था कि रैगिंग रैगिंग की समस्या को लेकर कमेटी बनी थी, उसके बारे में सवाल पूछ लिया था। ये BHU BLLB का सवाल है, राघवन कमेटी का उत्तर है, पर ये पूछा गया है लीगल डेवलपमेंट्स में ये सवाल आ जाते हैं मतलब कि किसने किया, कैसे किया। और ये देखिए आपको मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूँ, जब आप लॉ एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं Start thinking like a law student. एक लॉ के विद्यार्थी की तरह सोचना सबसे पहले शुरू करिए। जो चीजें हैं और ये चीजें हैं, संविधान को आप ऐसे ना देखिए कि हाँ ये आर्टिकल में ये है, उस आर्टिकल में ये है। अब इसको एक लीगल पर्सपेक्टिव से देखना शुरू करिए। और ये सब चीजें, क्योंकि संविधान नहीं है, जब आप जाएँगे तो यहाँ ये सेक्शन क्या देख रहे हैं, इतनी बड़ी भीड़ में ये अकेला है पहला, हाँ इसका वेटेज है, अच्छा खासा वेटेज है, पर ये चीजें पीछे नहीं छूटती हैं। आखिरी, हाँ ये चीजें पीछे नहीं छूटती हैं, सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। और मैं आपको ये बहुत बिल्कुल सजेस्ट करूँगा कि एक लॉ के छात्र के माइंडसेट से अब समस्याओं को देखना और उसको पढ़ना शुरू करिए आप लोग। हम इन चीज़ों को सबको बहुत डिटेल में, कंटेम्प्रेरी लीगल डेवलपमेंट्स का जहाँ तक सवाल है, हम जो लीगल डेवलपमेंट्स हो रहे हैं इसकी एक सीरीज बनाएँगे और आप सब लोग इसको उपलब्ध कराएँगे ताकि आप इसको मेमोराइज कर सकें और कोई भी सवाल इससे रिलेटेड गलत ना कर सकें। इसको एक तरह से आप मान लीजिए लीगल करंट अफेयर भी इसी में आ जाएगा। लीगल करंट अफेयर की जो समस्याएँ हैं कि लीगल करंट अफेयर पे पूछ लेता है सवाल, रोज पेपरों में आता है, पर इस पर बहुत ही ईजी सवाल पूछ लेते हैं। जैसे कई मामले, आपने ट्रिपल तलाक का मामला सुना होगा, सवाल आता, सवाल ऐसे नहीं आएगा कि ट्रिपल तलाक, सवाल आएगा कि ट्रिपल तलाक के मामले में जो फैसला आया वो किस केस में आया, आप फंस जाएँगे। यही आपको हर चीज को लीगल नजरिए से देखना, आपको ये नहीं देखना ट्रिपल तलाक पे फैसला आ गया, फिर आपको ये देखना किसने दायर किया, हाँ किस को, किस कोर्ट में गया, और हर हमको हर चीज की टर्मिनोलॉजी को समझना होगा। बहुत आखिरी चीज है लीगल जीके। जैसे स्टैटिक जीके होता है वैसे लीगल जीके का भी एक सेक्शन है जिसमें लीगल मामलों के सवाल पूछे जाते हैं कि ये कब हुआ, ये कब हुआ। मतलब बेसिकली आप समझ लीजिए जैसे कई सवाल हैं कि ये केस आया तो इसमें जज कौन था, हाँ लीगल जीके का भी एक अच्छा खासा स्कोप है, इसको हम कवर करेंगे कि जो इंपॉर्टेंट बुलेट पॉइंट्स हैं जिनसे सवाल बने हैं आसपास या जिनसे एक पॉसिबिलिटी हम देखते हैं ना, पुराने सवालों को देख के हम एक चीज, एक चीज देखते हैं कि हाँ अगर इससे सवाल बन सकता है तो इससे रिलेटिव जो कौन जो फैक्ट्स हैं इनसे भी सवाल बन सकता है। तो लीगल जीके का भी सेक्शन है उसको हम लोग बहुत अच्छे से कवर करेंगे। लीगल जीके क्योंकि इंपॉर्टेंट है, कंटेम्प्रेरी लीगल डेवलपमेंट, इससे बहुत अच्छे सवाल बनते हैं। ये इसका एक्चुअली जैसे एक समझ लीजिए कि जैसे करंट अफेयर्स हम नहीं वो कर सकते कि यहाँ कितना पढ़ लिया जाए, इसमें भी हम maximum up to the max ये आपको पूरा उपलब्ध होगा और आप लोग इसमें मतलब आप लोग निश्चिंतता रहेगी, सारा मटेरियल आपको दिया जाएगा, कहाँ से क्या करना है आपको ये सब बताया जाएगा। हाँ, और इन सारे टॉपिक्स में इंडियन पीनल कोड की बात हो जाए चाहे इंडियन कॉन्ट्रैक्टर की बात हो जाए, इन सब में हम डिटेलिंग में पढ़ेंगे। आप, आप जब लॉ में हो जाएँगे तब आपको ऐसा लगेगा अरे यार ये सब चीज़ तो पढ़ी हुई है, आप सबको लगेगा अरे सर ये सब चीज़ें तो आयुष, आयुष सर ने आपको बताई थी। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। अब हम थोड़ा एक एनालिसिस कर लेते हैं BA LLB का जो पेपर आया था उसका। BA LLB में देखिए ट्वेल्थ पास करके लड़के आ रहे हैं, कक्षा बारह पास करके लड़के BA LLB परीक्षा देते हैं। और BHU का BA LLB आपको मैं पहले ही बता दूं बहुत कवेटेड है, अच्छा है। हम्म, ब्लैट की परीक्षा कही जाती है इसको, मतलब जैसे क्लैट होता है कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट, वैसे ब्लैट होता है। हम्म, BHU law admission test, law admission test होता है। ठीक है, तो अब इसकी स्कीम हम लोग देख लेते हैं कि इसमें कैसे सवाल आए थे इस बार। तो इसमें इंग्लिश के तीस सवाल पूछे गए थे, इंग्लिश के सवालों की जहाँ तक हम बात करें कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड सवाल सिनोनिम्स एंटोनिम्स हाँ ये आपको इंग्लिश कक्षाओं में क्लियर हो जाएगा। हाँ करंट अफेयर्स से 50 सवाल पूछेगा। और पहली चीज़ तो आपको बता दूँ, डेढ़ सौ सवाल आते हैं टोटल दो घंटे में आपको करने होते हैं। कितने सवाल आते हैं? डेढ़ सौ। दो घंटे का समय रहता है। हाँ और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सही सवाल पे चार नंबर और गलत पे एक नंबर। एनटीए इसकी परीक्षा करा रही है पिछले साल से और इस परीक्षा की जो बात करें करें तो ये अच्छे अपने ही पैटर्न पे हुई है। इसमें कोई बहुत बदलाव नहीं आया, जो कि आपने सुन, आपने सुना होगा अरे यार LLB में बड़ा बवाल हो गया था कि मैं आपको थोड़ा क्लियर करूँगा। LLB में हुआ था कि जो स्टैब्लिश पैटर्न था, जिस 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 मापक पे परीक्षाएँ पहले हो रही थी, उससे बहुत चीज़ बदल बदल दी गई। हाँ बहुत चीज़ें अननेसेसरी पूछ ली गई जिनको, जो उनको पूछनी नहीं चाहिए थी। हाँ तो इंग्लिश में यहाँ इसमें तीस, इसमें फिक्स्ड है। जो बी एल एल बी के लड़के तैयारी कर रहे हैं, उनको एक चीज़ जानना चाहिए, उनको सिलेबस को लेकर बहुत टेंशन नहीं लेनी है। जो उनका स्टैब्लिश्ड ऑर्डर है, वही। जैसे इंग्लिश में ये चीज़ें कभी कभी हो सकती हैं कि जैसे कॉम्प्रिहेंशन नहीं पूछा। हाँ कॉम्प्रिहेंशन नहीं पूछा या सिनोनिम पर पूछेगा वो इंग्लिश से ही। तीस सवाल अगर है फिक्स तो इंग्लिश से पूछेगा। अगली चीज़ आती है करंट अफेयर्स इंक्लूडिंग जीके ये समझ लीजिए भारत की किसी परीक्षा पास करने का रामबाण है तो ये बहुत ज़रूरी है। पचास सवाल। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपको बता दूँ कि नौ से दस सवाल इसमें सिर्फ़ पॉलिटी के थे। नौ से दस सवाल सिर्फ़ पॉलिटी से पूछा इन्होंने। क्योंकि भाई है तो ये लॉ का ही एंट्रेंस तो लॉ से दस सवाल सिर्फ़ पॉलिटी के इन्होंने पूछे थे। हाँ तो आप समझ लीजिए कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इसमें भी आपकी मदद करता है। हाँ और पॉलिटी देखिए पॉलिटी का सिर्फ़ स्कोप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, और भी है तो कई चीज़ें उसमें पूछ लेते हैं लोग। हाँ पर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की महत्व उसमें ज़्यादा उसमें पूछा गया। लीगल एप्टीट्यूड की बात करें, अट्ठाईस सवाल लीगल एप्टीट्यूड में आपका वही जो मैंने अभी सब बताया, इंडियन पीनल कोड इससे रिलेटेड सवाल, असर्शन रीजंस के सवाल। हाँ देखिए वो जो टॉपिक्स आप पढ़ रहे हैं, इवन संविधान को भी जब आप पढ़े, मैंने आपको बहुत ध्यान से बताया कि उसको एक लीगल क्लैरिटी के साथ पढ़े, मतलब उसको एक कानूनी मतलब होता है ना लॉ के छात्र के नज़रिए से इन समस्याओं को देखें, क्योंकि असर्शन रीजन के सवालों में आपको बहुत मदद मिलेगी, क्योंकि पूछा जाता है। तो लीगल एप्टीट्यूड आपको अट्ठाईस सवाल मिले, लॉजिकल रीजनिंग मेंटल एबिलिटी से बयालीस सवाल मिले आपको, ठीक है, कुल 150 सवाल हो गए, दो घंटे में आपको करना था। और बी एल एल बी की बात करें तो इसका जो क्वेश्चन लेवल होता है वो LLB कंपैरिजन में बेटर, लीगल टर्म्स में मैं नहीं कहूँगा, मेरा एनालिसिस जो रहेगा वो मैं नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छा रहता है। LLB का पेपर और BLLB paper legal section की जहाँ तक बात करें बहुत समानांतर रहता है, क्योंकि वो लड़का भी ट्वेल्थ पास करके आ रहा है और आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं, तो एक है, दोनों लोग लॉ के लिए बिल्कुल नए हैं। तो बीएचयू में ये दोनों मतलब मेरे एनालिसिस के हिसाब से तो समानांतर आते हैं, आगे पीछे रहते हैं, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं, हम बीएचयू के उसकी बात करते हैं। बीएचयू में क्या इन्होंने सिस्टम दिया। बीएचयू का जो पिछले साल का पेपर हमारा रहा है वो बहुत ही कंट्रोवर्शियल रहा है। बहुत लोगों से आप पूछेंगे कि अरे यार क्या पेपर बना दिया, एनटीए को कई लोगों ने बहुत बोला कि एनटीए ने क्या पेपर बना दिया, और ये बहुत जगह आप कई जगह आप सुनेंगे अरे यार ये पेपर मतलब इतनी अनिश्चितताएँ रहती हैं, लड़के लीगल पढ़ के गए और मैथ बहुत पूछ लिया। मेरा भी मत यही है कि एक लॉ की परीक्षा में मैथ्स पूछने का कोई बहुत तुक होता नहीं है।
हाँ पर हम इसको डिस्कस कर लेते हैं कि पिछले साल पेपर आया कैसे और आपको इसके बारे में बताता हूँ मैं। इंग्लिश हिंदी देखिए, एक सेक्शन लेके आप आश्वस्त रह सकते हैं इंग्लिश हिंदी, तीस सवाल आते ही आते हैं। इंग्लिश अटेम्प्ट करिए, हिंदी अटेम्प्ट करिए। BLLB में सिर्फ़ इंग्लिश पूछेगा आपसे, हिंदी नहीं पूछेगा, ये चीज़ आप बहुत ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे आपसे इंग्लिश हिंदी दोनों पूछेगा मतलब दोनों क्या एक आपको करना रहेगा तीस सवाल, ठीक है? तो अभी से इस चीज़ पे ध्यान दीजिए, ये सब सेक्शन जो है ये बहुत ही डिसाइसिव रहते हैं एट द एंड, तो इस इन सब पे ध्यान दीजिए। अगला चीज़ है लीगल। लीगल में सिर्फ़ ये है, कॉन्स्टिट्यूशन तो अलग छोड़ दीजिए, लीगल में आईपीसी, फैमिली लॉ, कॉन्ट्रैक्ट से दस सवाल पूछे इन्होंने। हाँ, और आपको आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि इसमें सिर्फ़ आईपीसी से इन्होंने छह से सात सवाल पूछ लिए। ये बहुत अनिश्चितता रहती है, छह से सात सवाल सिर्फ़ इन्होंने आईपीसी से पूछ लिया, इंडियन पिनल कोड से। हाँ, तो आईपीसी का वेटेज कम से कम छह सवालों का हो गया, सिक्स क्वेश्चंस। कॉन्ट्रैक्ट से इन्होंने असर्शन रीजन में सवाल पूछे थे, असर्शन रीजन में कॉन्ट्रैक्ट से इन्होंने सवाल पूछे और फैमिली लॉ से सवाल पूछे। हाँ, तो ये चीज़ें पर आईपीसी से बहुत सवाल पूछे थे, ये चीज़ लगी लोगों को कि इससे बहुत ज़्यादा पूछ लिया और चीज़ों को उतनी तरजीह नहीं दी, पर पिछले साल में यही हुआ। संविधान से इन्होंने सवाल पूछे, बीस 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 सवाल कम से कम आए थे इनके। हाँ, संविधान तो जान ही रहे हैं, संविधान तो मतलब लॉ की तैयारी कर रहे हैं तो संविधान तो आपके लिए मतलब रामायण हो जानी चाहिए। मैथ्स से तीस सवाल, ये एक विवादास्पद वो था कि मैथ्स इतनी पूछी क्यों गई, मैथ्स अच्छे स्तर की भी पूछी गई कि लड़कों का इधर उधर हो गया सवाल। हाँ, तो मैथ्स का सेक्शन तो आपको मतलब मैथ्स वाले सर बताएँगे, पर लीगल की जहाँ तक हम बात करते हैं, हम हमें एक्चुअली मेरा फोकस है लीगल पे। तो लीगल के इस सेक्शन के बारे में हमने देखा दस सवाल आईपीसी से बहुत सवाल आए थे। हमें इससे एक इंडिकेशन मिलता है कि हमें आईपीसी क्लैरिटी अगर आपकी अच्छी खासी नहीं रहेगी, जैसे पिछले सालों में क्या सवाल पूछा, आईपीसी कब बनी थी, किसने इसका आइडिया दिया था, लॉर्ड मैकाले ने दिया था, कब बनी थी, अठारह साठ। हाँ, अब जो हो रहा है, अब इससे सीधा सवाल नहीं पूछ रहा, अब सीधा ऑफेंसेस के बारे में पूछ रहा है। हाँ, जैसे अबेटमेंट हो गया या छोटे छोटे ऑफेंसेस हैं, इन सबने इसमें क्या हुआ, क्यों हुआ, असर्शन दे देगा आपको, एक लीगल थ्योरी दे देगा, पूछ लेगा आगे क्या। अगर आपके पास क्लैरिटी रहेगी तो आप तुरंत कर लेंगे, और जो कि आपको मिलेगी इस चैनल पे। अगला सेक्शन जो है, जो बहुत ही डराने वाला सेक्शन था, <laughs> मैं आपको बताऊँ, लीगल मैक्सिम से दस सवाल पूछे थे। दस सवाल उन मतलब लीगल मैक्सिम्स के आए हैं बीएचयू के एंट्रेंस में पिछली बार। पहला ही सवाल, अगर कुछ लोगों के आंसर कीज में देखेंगे तो पहला ही मतलब कि ignorance of fact is excuse but ignorance of law is not excuse, उसका अर्थ था। तो ये लीगल मैक्सिम्स बहुत आए थे, और लीगल मैक्सिम्स से कोई घबराने की चीज़ नहीं है, लीगल मैक्सिम्स कोई घबराने की चीज़ नहीं, बस आपको एक अप्रोच देखना पड़ेगा। कई चीज़ें तो आप बता रहे हूँ लीगल मैक्सिम्स में ना, अगर आपने कभी पढ़ी ना भी पढ़ी भी ना हो तो बस टर्मिनोलॉजी का अगर हल्का समझ ले तो आप बता देंगे कि ये क्या है। लीगल मैक्सिम्स से दस सवाल पूछे थे, ये बहुत ही फोकस करने वाली चीज़ थी कि लीगल मैक्सिम्स में इतने सवाल क्यों आए, क्योंकि इसके पिछले साल एक लीगल मैक्सिम पूछा इन्होंने, सिर्फ सिंगल एक लीगल मैक्सिम एमिकस क्यूराई पूछा था। हाँ, आप 2020 के पेपर में सिर्फ एक लीगल मैक्सिम पढ़ा था, और इसमें बहुत अनिश्चितता रहती है। देखिए अनिश्चितता रहती है, इसलिए हम आपकी तैयारी ऐसे करवाएँगे कि आप कितना भी अनिश्चित पेपर आ जाए जिसकी कोई चांस ना मतलब ये मतलब कि कोई नहीं सोचा हो कि ऐसा आ जाएगा, फिर भी आपकी विजय निश्चित हो, ऐसा आपको पढ़ाया जाएगा। और जहाँ तक इन सेक्शंस की बात है, कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, कॉन्स्टिट्यूशन एक सेक्शन है, कई लोग ये पूछते हैं कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ के इतना लिया जाए। आपको मैं बहुत अच्छे से बता दूँ, BHU LLB या BLLB का तैयारी करें तो कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ छोड़िए मत, क्योंकि ये कुछ भी पूछते हैं। हाँ, जिन सेक्शंस को आप, मैं आपको पढ़ाए जाएगा और मैं आपको देखिए सारी मतलब जो इन डेप्थ नॉलेज है कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड, जो इन, इन एग्जाम्स के लिए रेलेवेंट है, वो आपको पूरी मिलेगी और इसमें आपको आखिरी तक पढ़ना है। हाँ, मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत आगे के सेक्शन, सेक्शन 300 के आगे के सेक्शन पूछ ले रहा है, कहीं के भी सेक्शन पूछ ले रहा है। कुछ चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट, स्केड्यूल्स पर सवाल आते हैं। हाँ, आपको मैं बता पढ़ाऊंगा कि जितने स्केड्यूल्स होते हैं हर स्केड्यूल्स में उनसे सवाल पूछते हैं कि किसी इसके स्केड्यूल में क्या है। और ये तो बहुत रेगुलर क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट के आर्टिकल्स के बारे में पूछ लेता है कि सुप्रीम कोर्ट को ये शक्ति है किस आर्टिकल से मिलती है। इस तरह के सवाल कॉन्स्टिट्यूशन से बनते हैं। और बेसिकली आर्टिकल बेस्ड नॉलेज आपके पास बहुत अच्छी होनी चाहिए, इसीलिए हम जब पढ़ाएंगे तो हम आपको आर्टिकल्स को ज़्यादा मेमोराइज कराएंगे, क्योंकि आर्टिकल्स एक होता है पॉइंटर के रूप में आपको काम करता है, तो आप बिल्कुल गेस कर लेते हैं अरे ये शक्ति तो इसकी थी, इस आर्टिकल के आसपास ये शक्ति दी थी तो इसका मतलब इसकी थी। इस तरह से आपको करना है, ठीक है। तो ये आपका एक एनालिसिस और Strategy की हम बात करें तो एक चीज़ आपको मैं बता दूं, कॉन्स्टिट्यूशन को आप मेन फोकस बना के चलिए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन जिसने कवर नहीं कर रखा है हम भी कवर कराएंगे और हमारे साथ कवर करते चलिए उसको। और लीगल का भी एक हिस्सा, क्योंकि लीगल में आपने जैसे मैंने आपको दिखाया था, लीगल में कई हिस्से थे, ठीक है, लीगल में हिस्से काफी थे। हम्म, लीगल में देखिए ये संविधान हो जाता है, उसके हिस्से बहुत हैं। तो एक Strategy जो अपना अपनानी है कि इन हिस्सों को भी थोड़ी थोड़ी तरजीह देते चलिए। और जहां तक लीगल करंट अफेयर्स और कंटेम्प्रेरी लीगल डेवलपमेंट की बात है, इन पे ध्यान देते रहिए डे टू डे। हो सकता है कुछ चीजें आप बस ऐसे रैंडम न्यूज़पेपर्स में देखें और उस पर सवाल आ जाए, तो कंटेम्प्रेरी लीगल डेवलपमेंट्स में एक Strategy का ये बहुत बड़ा हिस्सा रहेगा। मैं आपसे पहले ही बता दूं, एक लॉ स्टूडेंट की तरह सोचना शुरू कर दीजिए और लीगल डेवलपमेंट्स पे ध्यान अपने बनाए रहिए, क्योंकि आपको मटेरियल मिलेगा। लीगल डेवलपमेंट जो होंगे आपको उसका मटेरियल मिलेगा, क्या हुआ एक साल में, मैं आपको पढ़ाऊंगा भी कौन कौन जजमेंट्स आए हैं जिन पर सवाल पूछे जा सकते हैं, और आप लिख लीजिए कुछ जजमेंट्स पर सवाल पक्का पूछा जाएगा। हाँ, और ये एक सेक्शन कॉन्स्टिट्यूशन का हम लोग लेके चलते रहेंगे और एक सेक्शन हम लीगल का लेके चलेंगे जिसमें ये सब आएगा, ठीक है। तो लीगल का एक हिस्सा और एक संविधान का एक हिस्सा, ये दोनों पैरेलल आप लेके चलेंगे तो आप बहुत परफेक्ट तैयारी कर पाएंगे, ठीक है। और जहां तक एक सवाल छात्र जनरली पूछते हैं कि किस किताब को हम रेफर कर लें, मेरे व्यू में आप किताब पढ़ेंगे तो लक्ष्मीकांत जो है संविधान की वो इनफ है। पर मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि सब कुछ सिर्फ लक्ष्मीकांत से नहीं पूछा जाता। कुछ चीज़ें हैं, जैसे कुछ सवाल आए हैं कि जिनका मतलब मुझे लगता है कहीं जगह लक्ष्य लड़के जिस तरह से लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं इन जनरल लॉ एंट्रेंसेस के लिए, उस तरह से वो कवर होगा नहीं। हम्म, तो मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करूंगा कि थोड़ा क्वेश्चन सॉल्विंग एक टेक्निक बना लीजिए, एमसीक्यूज, रैंडम एमसीक्यूज लगाने की। तो इसके लिए दो किताबें मैं आपको सजेस्ट करूंगा, जो किताबें हैं, एक तो यूनिवर्सल की आती होगी बहुत फेमस, BLLB और LLB की तैयारी के लिए आती है किताब, उसको रिफर कर लीजिए। इसका सोल रीजन मैं आपको ये बता रहा हूँ क्योंकि इसमें सवाल बहुत है, सात सौ आठ सौ एमसीक्यूज, हर टॉपिक्स पे ही पाँच पाँच सौ छः छः सौ एमसीक्यूज हैं, तो आपकी तैयारी जो है हाँ वो बहुत अच्छी हो जाएगी। एक ये आती, ये थोड़ी महंगी है किताब, और एक किताब इसकी ऑल्टरनेटिव वो है, मैं आपको पर्सनली बताऊं, मैंने उसको रेफर किया था। किताब के राइटर हैं एपी भारद्वाज, एपी भारद्वाज की किताब है और ये बहुत अच्छी है। ये किताबें आपको रेफर करना बस इसलिए जरूरी है क्योंकि इसमें क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, कॉन्सेप्ट्स आपके सारे क्लियर इस प्लेटफॉर्म के जरिए हो जाऊंगा। मैं हूँ, ये मेरी जिम्मेदारी है, ये सारे कॉन्सेप्ट्स आपको बिल्कुल, आप बिल्कुल मास्टर हो जाएंगे इसमें। पर किताब में क्वेश्चन सॉल्विंग के लिए, क्योंकि कॉन्सेप्ट्स आपने पढ़ लिए ठीक है, फिर आप अपने आप को अगर टेस्ट करना चाहते हैं कि आपसे सवाल हो रहे हैं, ये किताबें जरूरी हैं उसके लिए। बस ये दो किताबों में से कोई एक भी ले लेंगे आप, लॉ एंट्रेंस का सफर आपका बहुत स्मूथ रहने वाला है। और बाकी इस BHU Study Capital इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं तो आपकी गाड़ी पार लगवा ही दूंगा।